इस कारेक्रम के प्रायोचक है शिर्पारस्तनाथ री रोलिंग मिल्स लिमिटेड दुर्गापोर शुन्य एक वर्धमाण दुर्भाण अमिता जैन पतने अनिल कुमार जैन संगीता जैन पतने विपिन कुमार जैन नावला परिवार श्रिमानत चंद मुश्रफ, श्रिमति कमला देवी मुश्रफ, राकेश, नीतो, रिशव, आयुशी मुश्रफ, बी 113, सेठी कॉल्ने, जैपूर राजस्थान डॉक्टर सरोज जैन, सुभाष चंद जैन, रेनु जैन, अंजली जैन, आर्थी, आदित्य, आरव, सानवी, कुवम जैन, 302, सेक्टर 13, सोनिपत हरियान श्री अशोग कुमार रतनलाल जैन, नूतन, गौतम, प्राजी, आदित्य, डॉक्टर सलोनी निरंजन, अरहन, आराध्य महिता, उलनचास बालचंद टेरस तार्देव रोड, मुंबई रतनलाल, कमल कुमार, शांति देवी पाठने, इमफाल जैन परिवार, शक्ति नगर, नई दिल्ले मुख्ष मार्गश्य नेतारं, बेतारं, कर्म भूब्रतां, ज्यातारं, विश्वतत्वानां, वंदेतत्गुण लब्धए तो सबसे पहले अहिंसान वृत के अतिचारों की चर्चा प्रारंब होती है बंद बदच्छेदा तिभारा रोपणान पान निरोधाः बंद सरावक है, घर में गाहे भेस बांद रखे है उन्हें इतने कसके न बांधे बंध बाने उन्हें इतने कसके न बांधे जो वे च्छानुसार गमन भी न कर सकें उनकी गर्दन नीचे कसके ऐसे बांधे जिससे पीड़ा हो ये पहला आतीचार है बंध सूत्र बहुत इसपस्ट है दूसरा आतीचार है बद बद का मतलब उनको डंडे से चाबुक आदी से मारना सामने वाले को कितनी पीड़ा होती है अगर ऐसा करता है न तो अहिंसान बृत में दोश लगता है अतीचार लगता है छेद उनके नाक आदी को छेदना उसमें रसी लगानी है क्या करेंगे उनमें छेद करना है बृती ऐसा काम नहीं करेगा अगर करता है तो उसके आइंसान बृत में दोश लगता है बहुत पीड़ा का काम है ये अतिभारा रोपन जितना बजन लादना चाहिए उससे ज़्यादा बजन लादना जितना काम लेना चाहिए उससे ज़्यादा काम लेना अतिभारा रोपन है इसमें भी सामने वाले को पीड़ा बहुत होते है हिंसा इसी का नाम तो है सामने वाले किसी को दुख देना इसका नाम हिंसा और अन पान निरोध अर्थात समय पर उसे खाना या पानी नहीं देना उसका निरोध मने रुकावट करना इससे भी उस जीव को बहुत पीड़ा का अनुभब होता है फिर एक बार देखें अहिंसान गृत के पांच अतिचार कहे हैं पहला अतिचार बंध जो उस जानवर आदी को कसके बांधना ताकि उसके गरदन आद में पीड़ा हो जाए इच्छा नुसार गमन न कर सके अगर आग लग जाए तो अपनी जान भी न बचा सके वध बद माने चावक कोड़े आदी से मारना छेद नाकान आदी का छेदना अतिभारा रोपन भाज इतना भार लादना चाहिए उससे ज़्यादा भार लादना और अन पान निरोद समय पर खाने पीना ना देना उसकी रुकावट करना सामने वाला जो भी है वो भूक और प्यास से बहुत दुखी है लेकिन ना देना इससे भी हिंसा लगती है अते है ये पांच कारे अहिंसार अवरत के अतिचार है ये अतिचार जो आपने बताए होगे हैं ये अतिचार पस्वों पर लागू होते हैं या परसों पर भी होते हैं ये पश्वोय पर तो होते ही हैं, मनुश्यों पर भी होते हैं. कैसे होंगे जैसे बंद, किसी को अपने गाई जाना है, गाई में किसी की डैत हो गई है, या कोई खास बात है, मैं नहीं जाने दूँगा, पहले मेरा सारा काम निप्टाओ, तब जाने दूँगा उससे पहले नहीं, नहीं जा सकते हो, बंध उससे उससे कितनी पीड़ा होगी, मालो घर में नोकर है, काम ठीक नहीं किया, आपने उसकी पिटाई कर दी, तो भी तो अतिचार होगा, अतिभारा रूपन, मान लीजिए, दो नोकर थे, एक नोकर चला गया, अब दूसरे नोकर से आपने कह दिया, वो नोकर चला गया है, चार दिन छुट्टी पे है, सारा काम तुम्हें निप्टा ना है, मालिक इतना काम मैं निप्टा पाऊंगा, निप्टा होगा कैसे नहीं, हम थोड़ी करेंगे तुम्हारा काम, सारा काम निप्टा, उस पर अतिभारा रूपन कर देना, और जब तक ये काम नहीं निप्टे काना, तब तक खाने पीने की बात नहीं, पहले काम निप्टाओ, फिर खाना पीना मिलेगा अन पान निरोध ऐसे बहुत से प्रसंग आते ही रहते हैं तो अगर ऐसे प्रसंगों में उन नौकर आदी के साथ ऐसा ब्यवहार होता है या किसी भी अन परवारी के साथ या किसी अन मनुश के साथ ऐसा ब्यवहार होता है तो उसमें अहिंसान वृत मैं दोश लगता है वरति तो बड़ा सरल परिणामी बड़ा संतोशी बड़ा सांत परिणामी होता है सम्यक दर्शन के चार गुन बताई हैं प्रसम, सम्यक, अनुकम्पा, आस्तिक प्रशम माने उसकी तो कशाएं बड़ी मन्द होते हैं अनुकंपा बड़ा दयावान होता है ये पांचों तो निर्दई के चिन नहें ये निर्दई के चिन ब्रती में नहीं होते आचारियों ने उसकी लेश्या पीत पद में शुक्ल लिखी है क्रशनील कापो तीन लेश्या तो ब्रती के होती ही नहीं तो जिनके तीन लेश्या नहीं हैं, उनके ऐसे परड़ाम कैसे हो सकते हैं। फिर भी अगर कचित कदाचित भी होते हैं, तो वे अतीचार माने जाते हैं। अगर व्रती अपनी शिद्ध दूदागी के लिए जानवरों को पालता हैं, तो उसको बाद की ही रखना पड़ेगा, तो कैसे काम बनेगा। शास्त्रों में, स्रावकाचारों में इस बारे में बहुत अच्छी अच्छी चर्चाएं लिखी हैं। उन्होंने लिखा है, यद व्रती गाह भैस आदी पाले, तो उनका एक बाड़ा बनाएं। बाड़े में गेट बंद करें, लेकिन जानवरों को खुला रखें। बांध ही नहीं। उन्होंने लिखा है, सरावक को शुद्ध दूद चाहिए, शुद्ध घी चाहिए, कैसे मिलेगा? मिलेगा। जानवर बांध है, पर बांध है नहीं। जानवर रखेगा तो सही, बांध है नहीं। खुले में रखे। अच्छा ऐसा खुले में नहीं रख सके अगर ऐसा बाड़ा नहीं हो तो उसकी रस्ती 10-20 गज लंबी हो ताकि वो कहीं जाये तो नहीं लेकिन इच्छानुसार गमन कर सके इतना हलका बंदन हो अपने नोकर चाकर भी मान लो हो उनकी पीड़ा का जराभी अनभव हो फोरण मैंने सुना है तुम्हें फला फला कस्थ है हाँ जाओ अभी आराम करो काम तो बाग में हो जाएगा ऐसा परणाम होना चाहिए नहीं तो कैसा सम्मेक दिश्टी और कैसा वृती आचारियों ने मना नहीं किया आचारियों ने पशुपालन को योगे कारिमाना है लेकिन अगर वो तरीके से किया जाए तो कम होने का तो प्रश्णी नहीं क्योंकि आचारियों की दिश्टी बहुत बहुत विस्तृत होती है लेकिन अधिक हाँ इसके यहां मुख्य मुख्य अतिशारों का वरणन किया इसके अलावा अन्य और वी ऐसे कारियों जो ब्रत में दोश लगाने वाले हो उनसे उसको बचना चीए लेकिन मुख्य रूप से पांच-पांच अतिशारों का वरणन यहां कर दिया गया अब सत्यान ब्रत के पांच अतिशारों को अगले सूत्र में देखते हैं मिथ्यो पदेश रहो भ्याख्यान कूट लेखक्रिया न्यासा पहार साकार मंत्र भेदा बोलिए मिथ्यो पदेश रहो भ्याख्यान कूट लेखक्रिया न्यासा पहार साकार मंत्र भेदा सूत्र बिलकुल सरल है और पांच जो अतिशारें अलग-अलग दिखाई दे रहें पहला आतिचार मिथ्यो पदेश दूसरा रहो भ्याख्यान तीसरा कूट लेखक्रिया चौथा न्यासा पहार पांचमा साकार मंत्र भेद आईए अब जिराइन को समझते हैं पहला मिथ्यो पदेश आत्म कल्यान के जो पदेश हैं उनको बदल देना कल्यान कारी सुख देने वाले उपदेशों को न देकर जूटे उपदेश उनको अपनी मन भरजी से बदल कर पढ़ाना बताना मिथ्यो पदेश है जूटे उपदेश देना रहो भ्याख्यान किसी इस्त्री पुरुष की कोई क्रिया एकांत की देख लिए हो तो उसको प्रगट कर देना सामने वाले को उससे बहुत पीड़ा होते है जूट की परवाशा है पर पीड़ा कारक बचन चाएं सत्य हो फिर भी जूट है कूट लेख क्रिया अर्थात किसी को बदनाम करने के लिए किसी से अपनी दुश्मनी निकालने के लिए उसके सम्मद में जूटे लेख लिख देना या जूटे दस्तावेश तयार करना ताके वो मुकदमा हार जाए नकली कागज बना लेना इसका नाम कूट लेखक क्रिया न्यासा पाहार न्यास और अपाहार मतलब धरोहर का हडप जाना धरोहर का हडप जाना दो तरह से होता है कोई आपके पास कुछ सामान रख गया था जब बुलेने आया तो कह दिया किसी और किया रखा होगा हमारे पास तो आपने कोई सामान रखा नहीं ये तो महाचोरी हो गई ये तो महान ज्हूंट हो गया इसलिए ये तो बृत भंगो हो जाएगा ये अतिचार नहीं है तो अतिचार क्या है नियासा पाहर में नियासा पाहर में ये है कोई आपके पास छे चूडियां मान लो 40,000 रुपे में रखे गया था जब बुलेने आया उसने आपको रुपया और ब्याज दिया और बोला मेरी चार चूडियां दे दीजिए तो उसको चार चूडिय दे देना दो चूडियां उसकी रह गई उसके बारे में न बताना ये नियासा पाहर है व्यापार में ऐसा होता है हमारा आपका लेंदेन चल रहा है हिसाम मिलाने बैठे सामने वाले ने हिसाम मिलाते हुए मान लो एक रिकम वो भूल गया उसने हमें दसजार रुपे दिये थे हमारे याँ आये थे लेकिन हमने उसे नहीं बताए अगर ऐसा किया तो नियासा पहार ये सत्यान बृत में दोश लगेगा इस पस्ट बोलिए भईया हमारे याँ दसजार रुपे और आए हैं आप अपने याँ देख ले ना और साकार मंतर भेद किसी की कोई बात मान लो टेली फून पर सुन ले और किसी इशारे आदी से जान ले और फिर उसको लीग कर दे इसका नाब है साकार मंतर भेद इससे भी सामने वाले को पीड़ा होते हैं इसलिए सत्यान व्रत के पांच अतिचार ना लगें कौन-कौन से हुए मिठ्य उपदेश जूटे या गलत या अकरल्यान कारी उपदेश देना रहो व्याख्यान इस्त्री पुरुष की एकांत की क्रिया को प्रिगट कर देना कूट लेखक्रिया किसी के बारे में जूटे लेख जूटे दस्तावेज आदि बनाना न्यासा पहार धरोवर का हडब जाना और साकार मंत्र भेद किसी के इशारे आदि को समझ कर उसके इशारे या उसका परपस उसका प्रयोजन लीक कर देना ये 5 सत्यान उवरत के अतीचार है क्या सत्यान उवरती वकालत का पेशा कर सकता है उसे तो जूटे केसेज भी लेने पड़ते हैं तो क्या वच सत्यान उवरती कहलाएगा ऐसा नहीं क melting के पेशे में जूट बोलना ही पड़ता हो हमारे एक रिष्धिदार वकील है हमने उन से पूछा आप का पेशता तो बहुत गंदा है उन्होंने कहा नहीं मैं एक भी एक पैसे भी गलत काम नहीं करता हमने पूछा आप क्या करते हैं मैं बैंकों के बैंकों के केस लेता हूँ बैंक वाला मुझे केस देता है इससे 12 लाख इससे 25 लाख इससे 30 लाख लेने है मैं सिर्फ उन्ही केसों को करता हूँ एक पैसा भी जूट सच बोलने का काम नहीं मैंने और भी ऐसे लोगों को मैं जानता हूँ एक बगील साहब हमारे मित्र हैं बहुत धर्मात्मा रोज पूजा करते हैं दो घंटे वो इसपस्ट कहते हैं केस देखने के बाद मैं अगर देखनू न ये केस जूटा है तो उसकेस को कहता हूँ नहीं भाईया केस तुमारा जूटा है मैं नहीं लोगा मैं किसी को पीड़ा नहीं दे सकता बकील का काम तो बड़ा आजब होता है महात्मा गांधी के जीवन की एक घटना मुझे याद है महात्मा गांधी बैरिस्टर थे वो कभी भी गलत केस नहीं लेते थे एक बार उन्होंने एक व्यक्ती का केस ले लिया बहुत अच्छी तियारी की और कोर्ट में पहुँच गए बाद में मालुम पड़ा उस व्यक्ती ने कहा मेरा केस मुझे आज जिता दीजिए मैं गलत तो हूँ पर आपके हाथ में मैं सुरक्षित हूँ उन्होंने अतना सुनना था कि जज के सामने इस्पस्ट के दिया जजसाब देखो मेरा मुबक्किल जھूट है इसको बिलकुल पनिश्मेंट दे दीजी उन्होंने इस्पस्ट जज के सामने बोल दिया तो ऐसा नहीं कि हाँ सारे व कील ही गलत काम करते हैं लेकिन ये निश्चित है कि बकालत में जूट सच का काम बहुत होता है, सत्यान उबृती उन कारियों को नहीं कर सकता। अब अचोर्यान उबृत के अतीचारों को देखते हैं। इस्तेनप प्रयोग तदा हृतादान विरुद राज्याति क्रम हीनाधिक मानोन मान प्रति रूपक व्यवहाराह भूलिए। इस्तेनप प्रयोग तदा हृतादान विरुद राज्याति क्रम हीनाधिक मानोन मान प्रति रूपक व्यवहाराह इस्तेनप प्रयोग किसी को चोरी के प्रयोग बताना चोरी की अनमूदना करना इस्तेनप प्रयोग दूसरा तदाहरतादान अब ध्यान से देखना आप जिसको चोरी का प्रयोक चोरी के बारे में बताया था तुम यो जाके यो जाके ऐसे चुराओगे तो माल चुरने में आ जाएगा अगर वो लाता है माल चुरा के और आप खरीदते हैं तब तो अतीचार नहीं अना चार है लेकिन अन्य कोई चोर चोरी का माल लाया हो और उसे आप खरीदते हैं तो तदाहरतादान चोर के द्वारा चुराया गया माल खरीदना ये बिलकुल चोरी का दोश है और देखा भी जाता है जब कोई चोर माल बेचने आता है ना माल बेच जाता है बाद में जब पुलिस पकड़ती है तो वो कहता है मैंने माल यहां बेचा तो उसको तो पकड़ता है जिनने खरीदा उसको भी पकड़ता है क्यों वो भी तो चोरी है विरुद्ध राज्यातिक्रम देखें शब्दकार्थ विरुद्ध राज्य का अतिक्रम माने उलंगन करना मानलो मद्ध प्रदेश से गेहू राइस्थान में जाने की गॉवर्मेंट की पर्मीशन नहीं है अगर हम चोरी छिपे मद्ध प्रदेश से गेहू राइस्थान में भेजते हैं तो विरुद्ध राज्यातिक्रम कहलाएगा जहां राज्य ने बंदर लगाया हुआ था आपने उसका उलंगन क्यों किया सरकार ने जो टेक्स आदी लगा रखे हैं उन टेक्स आदी का अगर हम पेविमेंट ना करें कुछ का कुछ लिख दें ताके कम देना पड़ जाए ये सब चूरी है और अगर अचोर्यान उबरती है तो उसके उसमें अचोर्यान उबरत में दोश लगेगा एक बात विशेश और यदा कदा हो जाए तब तो कहलाता है अती चार और जिसने पेशा बना लिया है उसका तो अनाचार है उसका अती चार कैसा अती चार यदा कदा दोश लगते हैं अती चार का प्राइस चित तो होता है अनाचार का प्राइस चित नहीं होता क्यों रोज दोश लगाते हो रोज चोरी करते हो टेक्स शादी की तो इस टेक्स शादी की चोरी का अब क्या प्राइश चित्त दिया जाए कभी भूल चुक से कोई गलत काम हो जाए तब तो इस पर विचार हो भी सकता है बिरुद्ध राजिका अतिक्रम करना हीन अधिक मानोन मान हीन अधिक मान और उनमान अर्थात मान उनमान मतलब नापने और तोलने के लीटर या बांट आदी हीन अधिक कमती बढ़ती रखना सामान लेना है तो लीटर बढ़ा सामान देना है तो लीटर छोटा हम हमारे या एक दूद वाला था हम उसके आ गई तो वो क्या कर रहा था पत्थर के ऊपर जो लीटर का वर्तन था ऐल्मूनियम का उसको उल्टा करके घिस रहा था हमने का क्या कर रहे हो थोड़ा घिसनू बाबू थोड़ा दूद बच जाएगा तो अच्छा ही तो है ऐसा करता है हीनाधिक मानोनमान अर्थात नापने और तोलने के नापने और तोलने के जो लीटर या बाट आदी हैं उन्हें कमती बढ़ती रखना और पृतिरूपक व्यवहाराह पृतिरूपक एक सी दिखाई पढ़ने वाली दो वस्तू सस्ती और महंगी उनको मिलाकर महंगे के भाव बेचना पृतिरूपक व्यवहाराह एक सी दिखने वाली दो महंगी और सस्ती वस्तूओं को मिलाकर महंगी के भाव बेचना जीवन का एक उधारन आपको बताऊं एक बच्ची के लिए तोड़ी खरिदने थे एक अफसर ने कहा था चांदी के तोड़ी लाके दे देना अपने एक रिस्तेदार तोड़ी बेचने का काम करते थे मैं उनके पास स्वयम गया और मैंने उनसे कहा बच्ची के दो तोड़ी दे दू उन्होंने मुझे दिये मैंने कहा बिलकुल शुद्द चांदी के देना उन्होंने कहा आप से मैं कोई गलत काम कर सकता हूँ क्या बिल्कुल शुद्द चांदी के दे रहा हूँ 90-95 परसेंट चांदी होगी थोड़ी बहुत तो मिलावट बिना तो होता नहीं न काम मैंने का ठीक मैंने वहाँ से तोड़िया ले और उन सापके हाँ दे दिये मैंने का उन्गोने मुझसे का था चांदी वाले से आप सामान ठीक ले आएंगे मैंने उनको दे दिये करीब दस बारे दिन होंगे उन्होने मुझे फोन पर बुला के कहा आप तो कह रहे थे शुद्द चांदी के हैं ये तो प्यूर गिलट है बहुत दुख हुआ उस दिन से एक बाइ इतना दुख हुआ कि उनकी दुकान नहीं उनसे बूल चाल करने में भी मुझे जिजग हुई पृति रूपक ब्यवहारा ये तो इन्होंने अनाचार कर दिया दो वस्तू मिलाके और महंगी के हिसाब से बेचने की बजाए आप गिलट बेचते हो सगे आजमी को बेचते हो और चांदी के के बेचते हो कितना अन्याय है तो ये अचोरे अनुबरत के अतीचार है एक बार फिर समझें इस तेन अप्रियोग किसी को चोरी के उपाए बताना तदाहरतादान जिसको चोरी का उपाए बताया था उससे नहीं पर अन्य किसी और चोर से चोरी का माल खरीदना जिनका चोरी के माल खरीदने का व्यापार है उनके तो अचवर्यान बृत होने का प्रश्नी ही नहीं लेकिन भूल चुक से कभी लहने में आ जाए तो भी दोश होगा विरुद्ध राजयाते क्रम विरुद्ध राजिका उलंगन करना अर्थात राजिके नेमों को नहीं मानना ही नाधिक मानोन मान तोलने और नापने के लीटर या बांट आदी कमती बढ़ती रखना और प्रति रूपक ब्यवहार अर्थात एक सी रूप रंग में दिखने वाली दो वस्तूओं को मिला कर और असली के भाव बेचना महंगी के भाव बेचना अगर आपने चांदी का कोई सामान बनाया और उसमें मानलो 50% चांदी है और 50% मिलावट तो आप ये कहके बेचिए कि इसमें 50% चांदी 50% मिलावट है तब तो ठीक है अगर आप उसको 60-70 कहके बेचते हैं तब उसमें अच्छोर यानवरत में दोश लगता है इस प्रकार अच्छोर यानवरत के 5 अतीचार हुए ऐसा मत कहिए कि बिना टेक्स की चोरी के व्यापार होता नहीं मैं ऐसे बहुत लोगों को जानता हूँ जिन्होंने ऐसे व्यापार रख रखे हैं एक पैसा भी टेक्स की चोरी नहीं होती और बड़े आनंद की नीद सोते हैं ऐसा नहीं कि टेक्स की चोरी करनी पड़े टेक्स की चोरी कहां की जाती है जहां ज्यादा आमदनी करनी हो government ने income tax बगेरे के कानूर इतने liberal बना दिये हैं अब कि उन में ज्यादा tax की rate भी नहीं है चूट भी बहुत है लेकिन आप चाहते हैं कि tax देना ही नहीं पड़े और सारा का सारा मेरे घर में रह जाए अगर ऐसा है ना ये तो गलत है ऐसा नहीं होना चाहिए आपको ऐसा व्यापार चुनना चाहिए जिसमें tax चूरी की नौवत नहों आज भी ऐसे बहुत सारे व्यापार हैं आप दुकान में एंटर हो ये सारा माल एक नंबर से मिलता है tax की चूरी का कोई सवाल नहीं है चाहिए क्या इमानदारी से जितना पैसा मिले उसमें हम संतोष करना सीखें हमें संतोष नहीं होता हमारी तुरशना बहुत है तो हम क्या करते है tax की चूरी करते हैं बिलकुल गलत है tax की चूरी करना चूरी ही है आप सोचिए जो tax की चूरी करते हैं उनका दिल हमेशा धड़कता रहता है दरवाजे पे आके कोई जीप रुके कोई गाड़ी रुके तो क्या होता है धड़कन बढ़ जाती है कौन आया, क्या आया, पुलिस क्यों आई, क्या हुआ हम एक घटना आगरी की बताते हैं आगरी में एक सज्जन थे वो सोने चानी की मोतिया मिंद वाली, मोतियों वाली जंजिर बनाने का काम करते थे उन्होंने बहुत रुपया कमाया इत्तफाक की बाद सुबह दरवाजे पे घंटी बजी वो सज्जन सेट साब खुज जोते वो उठे, उन्होंने गेट खुला इनकम टेक्स वाली ने रेट का उनको आडर दिखाया आपकी सर्च होनी है आडर देखते ही वो गिर पड़े और उनका हाट फेल हो गया इतना क्यों कमाना कम कमाने में संतोष क्यों नहीं रखते ज्यादा जिसको तरशना है ज्यादा हाय हाय है वो ही ज्यादा चोरी करता है जै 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 ने परप इस कारेक्रम के प्रायोचक है श्री पारसनाथ री रोलिंग मिल्स लिमिटेड दुर्गापोर शुन्य एक वर्धमान पश्रुम बंगाल अमीता जैन पत्ने अनिल कुमार जैन संगीता जैन पत्ने विपिम कुमार जैन नावला परिवार श्री मानक चंद मुश्रफ श्रीमति कमला देवी मुश्रफ राकेश, नीतो, रिशव आयूशी मुश्रफ, भी एक्सो तेस सेठी कॉल्ने, जैपूर राजस्थान डॉक्टर सरोज जैन सुभाष चंद जैन, रेनू जैन, अंजली जैन, आर्थी, आदित्य, आरव, सानवी, कुवम जैन, 302, सेक्टर 13, सोनीपत हरियाना श्री अशोग कुमार रतनलाल जैन, नूतन, गौतम, प्राजी, आदित्य, डॉक्टर सलोनी निरंजन, अरहन, आराध्य महिता, उननचास, बालचंद टेरस, तार्देव रोट, मुंबई रतनलाल, कमल कुमार, शांति देवी पाठने, इमफाल जैन, परिवार, शक्ति नगार, नई दिल्ले